हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि चक्रवृद्धि ब्याज को साधारण ब्याज के फार्मूला से कैसे निकाला जाता है। तो देख सकते हैं पर पहला प्रश्न है, दस हज़ार रुपये का पाँच प्रतिशत वार्षिक दर से दो वर्ष का chakravridhi byaj nikale. देखिए इसको निकालना बिल्कुल आसान है। देखिए हम लोग सबसे पहले जान लेते हैं कि साधारण ब्याज का फार्मूला क्या होता है। देखिए साधारण ब्याज का फार्मूला होता है मूलधन गुना समय गुना दर बटा सौ। देखिए जब भी आप चक्रवृद्धि ब्याज को निकालते हैं और यहाँ पर देखिए दर जो है वह वार्षिक रहता है, तो एक वर्ष तक साधारण ब्याज या फिर चक्रवृद्धि ब्याज सेम रहता है। तो देखिए इसको निकालने के लिए आपको सबसे पहले एक वर्ष का साधारण ब्याज को निकालना होगा। तो देखिए हम लोग यहाँ पर मूलधन के जगह पर यह लिखेंगे दस हज़ार रुपये को, यानी देखिए हम लोग जितना रुपए किसी से लेते हैं उसको बोलते हैं मूलधन। इसके बाद देखिए समय के जगह पर यहाँ पर लिखेंगे एक, क्योंकि देखिए जब भी चक्रवृद्धि ब्याज को निकालना होता है तो सबसे पहले आपको एक वर्ष का ब्याज को निकालना होगा। इसके बाद देखिए गुना में लिखेंगे दर को। दर देखिए यहाँ पर है पाँच प्रतिशत, तो यहाँ पर लिखेंगे पाँच को, और देखिए यहाँ पर फार्मूला में है बटा में सौ, तो इसको लिख देंगे बटा के नीचे। यह दो जीरो से यह दो जीरो कट जाएगा। सौ से गुना एक में करें तो यह रहेगा सौ, सौ से गुना पाँच में करें तो यह हो जाएगा पाँच सौ। यानी देखिए अगर आप दस हज़ार रुपये किसी से ले लेते हैं और उसका जो दर है वह है पाँच प्रतिशत वार्षिक, तो उसका देखिए एक वर्ष में जो ब्याज होगा वह होगा पाँच सौ। यह देखिए साधारण ब्याज भी है और यह जो है चक्रवृद्धि ब्याज भी है, लेकिन देखिए यह एक वर्ष का है। यहाँ पर देखिए दो वर्ष का निकालना था। अगर देखिए दो वर्ष का साधारण ब्याज निकालना होता तो इसमें हम लोग दो से गुना कर देते हैं, लेकिन देखिए दो वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज को निकालना है तो अगर आप यहाँ पर दो से गुना कर देते हैं तो आपका यह गलत हो जाएगा। देखिए दूसरा वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज को निकालने के लिए जो यहाँ पर मूलधन है इसमें आपको सबसे पहले ब्याज को जोड़ना है। जैसे देखिए मूलधन जो था वह था दस हज़ार और ब्याज देखिए यहाँ पर है पाँच सौ, तो यह दोनों को हम लोग सबसे पहले आपस में जोड़ेंगे, यह हो जाएगा दस हज़ार पाँच सौ।
अब देखिए जो चक्रवृद्धि ब्याज चलेगा अगले वर्ष में, वह चलेगा दस हज़ार पाँच सौ का। तो देखिए अब हम लोग मूलधन के जगह पर दस हज़ार को नहीं लिखेंगे, अब लिखेंगे दस हज़ार पाँच सौ को। तो देखिए यहाँ पर लिख लेते हैं सबसे पहले दस हज़ार पाँच सौ। देखिए एक वर्ष का पहले निकल गया था तो बचा हुआ है एक वर्ष, तो यहाँ पर लिखेंगे एक को। दर देखिए यहाँ पर था पाँच प्रतिशत से, और देखिए फार्मूला में था बटा में सौ। यह दो जीरो से यह दो जीरो कट जाएगा। एक सौ पाँच से एक में गुना करें तो यह रहेगा एक सौ पाँच। अब देखिए आपको एक सौ पाँच से पाँच में गुना को करना है, तो देखिए यह जो आएगा यह आएगा पाँच सौ पच्चीस। यानी देखिए दूसरे वर्ष में जो ब्याज होगा वह हो जाएगा पाँच सौ पच्चीस रुपये। देखिए जो पहला वर्ष में है इसको हम लोग सबसे पहले लिखेंगे और दूसरा वर्ष में जो ब्याज है इसको भी लिखेंगे और इसको हम लोग आपस में जोड़ेंगे। यहाँ पर हो जाएगा पाँच, यहाँ पर दो, पाँच और पाँच को जोड़े तो यह हो जाएगा दस। यानी देखिए अगर आप दस हज़ार रुपये किसी से ले लेते हैं और उसका देखिए पाँच प्रतिशत वार्षिक दर है तो दो वर्ष में चक्रवृद्धि ब्याज कितना होगा, वह हो जाएगा एक हज़ार पच्चीस रुपये। तो आप लोग अच्छे तरह से समझ गए होंगे कि चक्रवृद्धि ब्याज को साधारण ब्याज के फार्मूला से कैसे निकाला जाता है।